Embrace the power of knowledge at Sanskriti University. Ranked first in most promising university in engineering and management in India. Visit www.sanskriti. जाखो राखे साईयां मार सके ना कोई. ये कहवत तो आपने जरूर सुने हुखी. दिले एरपोर्ट पर ऐसा ही वाग्या सामने आया. आईजियाई एरपोर्ट टर्मिनल 2 से भुवनेश्वर जाने के लिए आई एक बुजूर को अचानक से हाच अटैक आखेया. तभी एरपोर्ट पर मितानता स्पताल की तैनात एक महिला डॉक्टर ने CPR दे कर उनकी जान बचाली. महिला चुकिस्तिक द्वारा बुजूर को CPR देते हुए किसी नेक वीजियो भी बना लिया और इसे इंटरनेट मीडिया पर अप्लोड कर दिया. देखते ही देखते ये वीजियो इंटरनेट मीडिया के तमाम प्लेटफॉर्म्स पर प्रसारित हो गया है. फूट कोट एरिया में जिस स्टॉल पे हम थे उसके पास वाली स्टॉल पे एक ब्रद सजन थे जो की अचानक से गिर गये और हम उस तरफ भागे. मेरे साथ मेरे हजबन थे डॉक्टर रमाकांद गोयल और जब हम वहां पहुंचे तो एक डॉक्टर दंपत्ती भी वहीं पे थे डॉक्टर उमेश बंसल जो की जैपूर से हैं महावीर कैंसर हॉस्पिटल और उनकी वाइव डॉक्टर डॉली बंसल हम चालों लोगों ने मि CPR शुरू किया और पांच मिनिट के बाद में उनको थोड़ा सा वो रिस्पॉंसिव हुए थोड़ा सा सांस वगरा स्टार्ट हुए उनकी पर्स थोड़ी-थोड़ी सी महसूस होनी शुरू हुए थी हमने सी प्यार कंटिन्यू किया उनको सब्लेंग्वर्स ऑबिट्रेट जो की डॉली मैम के पास अवेलेबल थी हमने वो दी उनको और थोड़े देर में वह थोड़े से स्टेबल होगे उनकी पर स्थोड़ी सी बैटर हुई लोग इस महिला चिकिस्तिक की सूजबूच की जम कर तारीफ भी कर रही है कोई उन्हें चिकिस्तिक के रूप में खोश में आ गए तो उन्होंने बुजूर्ब को अंकल कहकर उन्हें हिम्मत देना शुरू कर दिया अंकल अराम से देख लीजे प्लीज कहती हुई वो हिम्मत दे रही है साथी महां मौझूद लोगों से इमेजिंसी प्लीज कहकर यानुरोद भी कर रही है कि मेडिकल पहुंचे इस दोराने उन्हें अचानक हाट टैक आ गया और वो जमीन पर किर पड़े अचानक उनके बेहोश होने के कारण किसी को समझ भी नहीं आया लेकिन तभी वहीं फूद कोट में मौझूद महिलाची किस्तक ने इस पूरे मामले को समझा और बिना समय गवाए उन् अगर आपको हमारा वीजियो पसंद आया तो इसे लाइक और शियर जरूर करें और अगर अब तक आपने दैनिक जागरण को सब्स्राइब नहीं किया है तो लेटिस्ट खबरों को जानने के लिए आप दैनिक जागरण को सब्स्राइब करें